मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। कला श्रृंखला के अंतर्गत आज हम दूसरी टेस्ट सीरीज कराने जा रहे हैं, जो कि पाश्चात्य कला के घनवाद, अभिव्यंजनावाद जैसे टॉपिक्स को लेकर आए हैं और इसमें जो पिछले वर्षों में आए हुए प्रश्न हैं उन्हीं को शामिल किया गया है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन की बटन को दबा दीजिए, जिससे परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। तो फिर आइए सॉल्व करते हैं पिछले वर्षों में आए हुए प्रश्नों को घनवाद, अभिव्यंजनावाद आदि टॉपिक्स से। पहला प्रश्न है, घनवादी कला आकृतियों को किस रूप में देखते थे? ए वर्ग के रूप में, बी त्रिकोणात्मक और वर्ग के रूप में, सी गोले और त्रिभुज के रूप में, डी घन और शंकु के रूप में। तो इसका सही उत्तर डी घन और शंकु के रूप में देखते थे। यानी क्यूबिस्ट यानी कि घनवादी चित्रकला में वस्तुओं को तोड़ा जाता था, उनका विश्लेषण किया जाता था और एक नजरिए के बजाय उन्हें फिर से पृथक रूप से बनाया जाता था। घनवादी कला आकृतियों को घन और शंकु के रूप में देखते थे। अगला प्रश्न है, घनवाद में कितने आयाम होते हैं? ए एक, बी दो, सी तीन, डी अनेक। तो इसका उत्तर है कि डी अनेक। घनवाद में अनेक आयाम होते हैं क्योंकि कलाकृतियों में बहुआयामी आकृतियों को ही घनवाद कहते हैं। अगला प्रश्न है कि घन में एक दर्शक कितने तल देख पाता है? ए आठ, बी तीन, सी सिक्स और डी दो। तो इसका सही उत्तर है कि बी थ्री। घन यानी क्यूब में एक दर्शक तीन तल देख पाता है क्योंकि यह एक त्रिविमीय आकृति होती है। अगला प्रश्न है, परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन के कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? A six, B five, C three, D four. तो इसका सही उत्तर है थ्री यानी कि सी। अगला प्रश्न है कि पिकासो किसके समय में पैदा हुआ था? तो इसके ऑप्शंस हैं A fascism, B Renaissance, C घन चित्रण शैली, डी आभास चित्रण। तो इसका सही उत्तर है सी घन चित्रण शैली यानी कि cubism. पिकासो व ब्रॉक ने घनवाद को विकसित किया। घनवाद का प्रथम चित्र किसका था? ए एडवर्ड मंच का, बी जॉर्ज रुओल का, सी पाब्लो पिकासो और डी मैटिस। तो इसका सही उत्तर है सी पाब्लो पिकासो।
अगला प्रश्न है, घनवाद का जन्म वर्ष क्या है? ए 1900 ईस्वी, बी 1907 ईस्वी, सी 1909 ईस्वी, डी 1911 ईस्वी। तो इसका सही उत्तर है 1907 ईस्वी यानी बी। अगला प्रश्न है, तीन संगीतज्ञ किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? ए पिकासो की, B Nandlal Bose, C Michelangelo, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए पिकासो। तीन संगीतज्ञ पाब्लो पिकासो द्वारा चित्रित प्रसिद्ध पेंटिंग है। अगला प्रश्न है कि पिकासो ने आधुनिक कला की प्रेरणा ली कहाँ से ली? जैसे कि ए अफ्रीकी मुखौटों से, बी गुफा के चित्रों से, सी भित्ति चित्रों से, डी शास्त्रीय कला से। तो इसका सही उत्तर है ए अफ्रीकी मुखौटों से। अगला प्रश्न है, नीली एवं गुलाबी अवधि किसकी कही जाती है? A Gustav Klimt, B Edvard Munch, C Henri Rousseau, D Pablo Picasso. इसका सही उत्तर है डी पाब्लो पिकासो। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र शांति किसके द्वारा बनाया गया है? ए पिकासो के द्वारा, B Salvador Dali, C F N Souza, D Van Gogh. तो इसका सही उत्तर है ए पिकासो। अगला प्रश्न है, पिकासो की मृत्यु किस शताब्दी में हुई थी? ए बीसवीं शताब्दी में, बी उन्नीसवीं में, सी अठारहवीं में, डी सत्रहवीं में। तो इसका सही उत्तर है ए बीसवीं शताब्दी में। पाब्लो पिकासो का जन्म 25 अक्टूबर 1881 को स्पेन में हुआ तथा मृत्यु 8 अप्रैल 1973 को हुई। इस आधार पर पाब्लो पिकासो की मृत्यु 20वीं शताब्दी में हुई। अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? A Gauguin, B Van Gogh, C Cezanne, D Picasso. तो इसका सही उत्तर है डी पिकासो। पिकासो का जन्म कहाँ हुआ था? ए स्पेन में, बी पेरिस में, सी हॉलैंड में, डी इटली में। तो इसका सही उत्तर है ए स्पेन में। अब अगला प्रश्न है, द स्टूडियो का कलाकार कौन था? A Courbet, B Picasso, C David, D Manet. तो इसका सही उत्तर है बी पिकासो। अगला प्रश्न है, रेमंड ड्यूसा विलो की हार्स शीर्षक की मूर्ति किससे बनी है? ए स्टील से, बी कांसा से, सी ग्रेनाइट से, डी मार्बल से। तो इसका सही उत्तर है बी कांसा से। ड्यूसा पहले आधुनिक कलाकार थे जिन्होंने घनवादी सिद्धांत को अपनी मूर्ति रचना द लार्ज हार्स में प्रयोग किया। द लार्ज हार्स कृति को पूरी तरह से मांसपेशियों में तनाव तथा दृढ़ता के लिए जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, घनवाद से प्रेरणा लेने के लिए उपरांत निजी विशेषता वाले कलाकार का नाम बताइए। A Braque, B Ozenfant, C K S Kulkarni, D Ram Kumar. तो इसका सही उत्तर है डी राम कुमार। राम कुमार पहले भारतीय थे जिन्होंने अमूर्त कला के लिए आलंकारिक कला को छोड़कर अमूर्त कला यानी कि घनवादी शैली का ही प्रारूप ग्रहण किया। अगला प्रश्न है, उस चित्रकार का नाम बताइए जिसने कला का अध्ययन पेरिस में किया और जो अपनी भावनात्मक दुनिया की अभिव्यक्ति नगर और प्राकृतिक दृश्यों द्वारा करता है। A K G Subramanian, B A Ramachandran, C Vinod Bihari Mukherjee, D Ram Kumar. तो इसका सही उत्तर है डी राम कुमार। अगला प्रश्न है, एक चित्रकार जिसने बनारस के घाटों का मनोरम चित्रांकन किया। चार ऑप्शन है, A Ram Kumar, B K S Kulkarni, C Badrinath Arya, D M F Husain. तो इसका सही उत्तर है ए राम कुमार। अगला प्रश्न है, जॉर्ज ब्रॉक किस कला आंदोलन से संबंधित थे? ए नवप्रभात, बी अति यथार्थवाद, सी भविष्यवाद, डी घनवाद। तो इसका सही उत्तर है डी घनवाद। अगला प्रश्न है, अभिव्यंजनात्मक कलाकार का नाम बताएं। A Andrew Warhol, B Picasso, C Munch, D Dali. इसका सही उत्तर है सी मंच। अगला प्रश्न है, अभिव्यंजनावाद का प्रारंभ किस देश में हुआ था? ए भारत में, बी इटली में, सी जर्मनी में, डी फ्रांस में। तो इसका सही उत्तर है सी जर्मनी में। अगला प्रश्न है, अभिव्यक्तिवादी कला की विशिष्ट विशेषता क्या थी? ए कला जो वास्तविकता के बजाय भावना व्यक्त करती थी, बी विकृत और अतिरंजित विषय, सी ज्वलंत और चौंकाने वाले रंग, डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ए कला जो वास्तविकता के बजाय भावना व्यक्त करती थी। अगला प्रश्न है, ब्लू राइडर ग्रुप किसने चित्रित किया? ए ब्रॉक ने, बी फ्रेंच मार्क ने, सी सेगाल ने, डी सेंजा ने। तो इसका सही उत्तर है बी फ्रेंच मार्क ने। ब्लू राइडर ग्रुप के चित्रकार को कुछ युवा कलाकारों के समूह ने मिलकर 1911 ईस्वी में चित्रित किया था, जिनमें कंडेस्की, फ्रेंच मार्क प्रमुख थे। अगला प्रश्न है, किस कलाकार ने द लार्ज रेड हॉर्सेस को चित्रित किया था और ब्लू राइडर्स समूह का संस्थापक सदस्य था? A Franz Marc, B August Macke, C Max Beckmann, D Oskar Kokoschka. तो इसका सही उत्तर है ए फ्रांज मार्क।
ब्लू राइडर समूह के संस्थापक सदस्य फ्रांज मार्क ने 1911 ईस्वी में प्राकृतिक सौंदर्य के पृष्ठभूमि पर जानवरों के चित्रों की मालिका सजाई, जिसमें लाल घोड़े के जैसे चित्र बहुत प्रसिद्ध हुए। अगला प्रश्न है, एमिल नोल्डे किस आधुनिक कला आंदोलन से संबंधित हैं? ए भविष्यवाद, बी घनवाद, सी दादावाद, डी जर्मन अभिव्यंजनावाद। तो इसका सही उत्तर है डी जर्मन अभिव्यंजनावाद। एमिल नोल्डे एक जर्मन कलाकार हैं और वह अभिव्यंजनावाद से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, द स्क्रीम चित्र किसके द्वारा चित्रित किया गया? A Edvard Munch, B Edgar Monet, C Edward Monet, D Edward Munch. तो इसका सही उत्तर है डी एडवर्ड मंच। अगला प्रश्न है, जैक्सन पोलाक किस देश के रहने वाले थे? ए इंग्लैंड के, बी अमेरिका के, सी जर्मनी के, डी फ्रांस के। तो इसका सही उत्तर है बी अमेरिका। अगला प्रश्न है कि एक्शन पेंटिंग के सबसे महत्वपूर्ण कलाकारों में से एक की पहचान करें। A Marcel Duchamp, B Paul Klee, C Joan Miro, D Jackson Pollock. तो इसका सही उत्तर है डी जैक्सन पोलाक। अमेरिका के रहने वाले जैक्सन पोलाक एक्शन पेंटिंग से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, स्वर पद्धति से बनाने वाले अमेरिकन चित्रकार हैं। A Rembrandt, B Pollock, C Pissarro और डी हेनरी मातिस। तो इसका सही उत्तर है बी पोलाक यानी जैक्सन पोलाक।
तो फिर आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।